नमस्कार दोस्तों, आज का दिन हम छत्तीसगढ़ के लोगों के लिए बहुत ही यादगार दिन है, क्योंकि आज ही के दिन अर्थात 19 जून सन 1871 को हमारे छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक और छत्तीसगढ़ मित्र के संपादक या प्रकाशक माधवराव सप्रे जी का जन्म हुआ था। बात करें दोस्तों माधवराव सप्रे जी के बारे में तो इनका योगदान बहुत ज़्यादा है। इस वीडियो में आप लोग को इनके बारे में किए गए कुछ कार्यों के बारे में बताऊंगा और पूरे डिटेल के बारे में, डिटेल के साथ, जिससे हमारे पीएससी और व्यापम के एग्जाम में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो हम लोग बना सके और साथ ही साथ हमें छत्तीसगढ़ का नागरिक होने में गर्व महसूस हो, कुछ ऐसा। तो बात करें दोस्तों छत्तीसगढ़ में अगर पत्रकारिता के क्षेत्र में बोले तो हमारा जो पहला न्यूज़पेपर है वो कि, किनको श्रेय जाता है दोस्तों, तो वो जाता है हमारे माधवराव सप्रे जी को। और आज मतलब 19 जून 2018 ये माधवराव सप्रे जी का एक जन्मदिन है। पंडित माधवराव सप्रे जी का योगदान देखें दोस्तों तो मेन तो है इनका जो इन्होंने पेंड्रा में श्री रामराव चिचोलकर के साथ मिलकर के हिंदी पत्रिका छत्तीसगढ़ मित्र का जो संपादन और प्रकाशन शुरू किया था, इनके लिए इनको बहुत ज़्यादा जाना जाता है। और इसीलिए छत्तीसगढ़ सरकार पत्रकारिता के क्षेत्र में पंडित माधवराव सप्रे सम्मान भी देती है। तो आज से 118 सौ 118 साल पहले इन्होंने पेंड्रा में छत्तीसगढ़ मित्र का स्टार्ट किया था न्यूज़पेपर। इन्होंने बालिका विद्यालय मतलब ये लड़कियों को शिक्षा दिया जाए इसके क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम करते थे कि लड़कियां भी पढ़ाई लिखाई में पार्टिसिपेट करें। तो इसके लिए किसी किसी पुस्तक में देखना 1911 लिखा रहता है और कहीं कहीं 1912 लिखा रहता है। जनरली 1912 है, लेकिन कहीं कहीं 1911 लिखा रहता है कि 1911 में इन्होंने क्या किया है, जानकी देवी राष्ट्रीय पाठशाला की स्थापना किया था। ठीक है, तो ये कहीं कहीं पर दिखा रहता है 1911, तो इसको आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। और 1905 में पंडित माधवराव सप्रे जी ने क्या किया है, तो नागपुर में हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली की स्थापना भी किया है। तो किसने किया है दोस्तों, माधवराव सप्रे जी ने किया है। बात करें दोस्तों पंडित माधवराव सप्रे जी का योगदान, तो इन्होंने जो कर्मवीर था उसमें भी इन्होंने बहुत ज़्यादा भूमिका निभाई थी। कायदे से माखनलाल चतुर्वेदी जी का उसमें ज़्यादा क्रेडिट जाता है। सप्रे जी की कहानी जो है एक टोकरी भर मिट्टी को हिंदी की पहली कहानी होने का श्रेय प्राप्त है। तो हिंदी की पहली कहानी भी हमारी ही देन है, मतलब हम छत्तीसगढ़ वालों की देन है। वो किसका है दोस्तों, तो माधवराव सप्रे जी का है। ठीक है, विख्यात संत जो थे समर्थ रामदास के मूलतः मराठी में जो रचित रचना थी दोस्तों दासबोध, और जो लोकमान्य तिलक ने जो रचना किया था गीता रहस्य तथा चिंतामणि विनायक वैद्य रचित महाभारत मीमांसा जैसे ग्रंथों का इन्होंने क्या किया है, साथ ही साथ दत्त भार्गव, श्री रामचरित्र, एकनाथ चरित्र और आत्मविद्या जैसे मराठी ग्रंथों का माधवराव सप्रे जी ने क्या किया है, तो उसका हिंदी में ट्रांसलेशन किया है। तो ये सब चीज़ों को याद रखना है, ये अपने एग्जाम में भी पूछ सकता है।
पंडित माधवराव सप्रे का योगदान देखें तो और भी है दोस्तों, राजीव में किसान सभा का गठन किया था, ये याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि राजीव में किसान सभा का गठन किसने किया था, तो माधवराव सप्रे जी ने किया था। 1924 में हिंदी साहित्य सम्मेलन के देहरादून अधिवेशन के ये सभापति भी रहे थे। बात करें दोस्तों इनकी कुछ अन्य रचनाएं हैं, जैसे स्वदेशी आंदोलन और बायकाट, यूरोप के इतिहास से हमने हमारे सीखने योग्य बातें, हमारे सामाजिक हास्य के कुछ कारणों का विचार, माधवराव सप्रे की कहानियाँ हैं, जैसे हिंदी केसरी पत्रिका थी और छत्तीसगढ़ मित्र पत्रिका, ये सब थी। बात करें दोस्तों 1926 में ये इनका निधन हो गया था। और ये एक चीज़ याद रखना है, इसमें मेन है माखनलाल चतुर्वेदी ने 11 सितंबर 1926 को जो कर्मवीर का जो पत्रिका थी उसमें जो आया था आर्टिकल, उसमें इन्होंने लिखा था कि माधवराव सप्रे जी थे वो हिंदी के एक आधार स्तंभ थे। मेन यही है कि माखनलाल चतुर्वेदी जी ने उनको क्या कहा है, हिंदी का आधार स्तंभ कहा है। याद रखिएगा, मतलब हम छत्तीसगढ़ की बात नहीं कर रहे हैं, हम पूरे के पूरे हिंदी, हिंदी भाषा का जो भी ग्रंथ आया जा रहा है, जो भी चीज़ आ रहा है, उसके आधार स्तंभ माने जाते हैं हमारे कौन, तो माधवराव सप्रे जी। दोस्तों हमें अपने छत्तीसगढ़ी होने पर गर्व होना चाहिए। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और माधवराव सप्रे जी को हमेशा याद रखिएगा। Thank you.